नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे आज एक बहुत अच्छे स्टॉक के बारे में। और ऐसा भी नहीं है कि स्टॉक भागा हुआ है, एक अंडर वैल्यूड स्टॉक है काफ़ी ज़्यादा ऊपर के लेवल से। इवन अगर आप बात करेंगे तो 52 वीक के हाई से काफ़ी अच्छा गिरावट इसमें हो चुकी है। तो आज बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। और भी देखिएगा कहीं ना कहीं टेक्निकल बेसिस पे अगर आप बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा बॉटम बनता हुआ भी देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक में 3-4 परसेंट का मोमेंटम आना कोई बड़ी बात नहीं होगी आने वाले टाइम में। और अगर आप देखेंगे तो रिपोर्ट आ रही है मॉर्गन स्टैनली की तरफ से, और मॉर्गन स्टैनली ये मानते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्री जो है, देखिएगा उनका जो बिजनेस है एनर्जी का, वो रिकवर हो रहा है। तो टू क्री रेजिंग इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस, तो अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे जो इनका ऑयल टू केमिकल का बिजनेस है, जो एनर्जी का बिजनेस है, वो इनका ट्रेडिशनल बिजनेस है जिसके दम पे ये इतने अमीर आदमी बने हैं। और आपको पता है न्यू पर्टिकुलर सेगमेंट में ये अप्रोच कर रहे हैं, लाइक रिलायंस जियो हो गया, इसके अलावा अगर आप बात करेंगे तो रिलायंस रिटेल हो गया, इसके अलावा अगर बात कर-, करेंगे तो आप बहुत सारे ऐसे पर्टिकुलर सेक्टर हैं जिसमें ये एक्सपेंशन कर रहे हैं। लेकिन मॉर्गन स्टैनली ये मानते हैं, या फिर देखिएगा अगर आप पूरी तरीके से रिलायंस इंडस्ट्री का पोर्टफोलियो देखेंगे तो सभी जानते हैं कि इनका एनर्जी का बिजनेस बहुत ही इंपॉर्टेंट मायने रखता है इनके वैल्यूएशन के लिए। तो यहाँ पे अगर एनर्जी का बिजनेस क्या हो रहा है, इंप्रूव हो रहा है, तो इसका मतलब इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस फिर से आने वाले टाइम में लौटने वाला है, क्योंकि ये एक ऐसा सेगमेंट है जब ये रिकवर होता है तब रिलायंस इंडस्ट्री को अच्छा वैल्यूएशन दिया जाता है। Over the past six month volatility in the energy market, अगर आप देखेंगे पिछले छह महीने से स्टॉक ने देखेगा, अगर आप देखेंगे तो उस तरीके का पर्टिकुलर वैल्यूएशन नहीं दिया है, जबकि इन्होंने फाइव जी में काफ़ी अच्छा अचीवमेंट किया है, बहुत सारी चीज़ें देखिएगा की हैं। Higher global rates have driven six percent cut in a consensus estimate for the RIL। तो आपको पता है कि सारी जगह पे रिटेल सेक्टर में अगर आप देखेंगे या फिर अगर आप देखेंगे इनके टेलीकॉम सेक्टर में, इनको बहुत अच्छी सफलता मिली है। बट the thing is कि अगर आप बात करते हैं इनके जो पर्टिकुलर ट्रेडिशनल बिजनेस में, तो उसमें आपको देखिएगा विंडफॉल टैक्स की वजह से इनके मार्जिन में काफ़ी ज़्यादा बड़ी गिरावट आई है। लेकिन अब माना जा रहा है कि आगे चल के स्टॉक ने उस पर्टिकुलर चीज़ को धीरे-धीरे प्राइस इन कर लिया है और कर भी रहा है। तो आगे चल के अब कहीं पर भी विंडफॉल टैक्स कम होता है तो आपको पता है कि रिलायंस इंडस्ट्री उस पर बहुत तेज़ी से रिएक्ट करेगा, और ऐसा केवल सात दिन बाद देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको पता है अगला रिवीजन पंद्रह फरवरी के आसपास होगा। तो आपको पता है कि ऑलरेडी अगर देखिएगा कोई बढ़त नहीं होती है क्रूड ऑयल के प्राइसेस में या फिर ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस में, तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे जो इतना देखिएगा इतना ज़्यादा विनफॉल टैक्स बढ़ा दिया गया है, उसमें कुछ ना कुछ कमी आ सकती है और अगर कमी आती है तो ये रिलायंस इंडस्ट्री के लिए काफ़ी बड़ी बात होगी। तो आप देखेंगे यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली भी देखिएगा बिलीव करते हैं कि यहाँ पे इनके एनर्जी के बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा देखिएगा इंप्रूवमेंट आएगा और उन्होंने कहा है कि ये end of the downgrade cycle as both chemical and telecom expectation have troughed. तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से इन्होंने भी मान लिया है कि कहीं ना कहीं अब ये जो है पर्टिकुलर लेवल रिलायंस इंडस्ट्री का वो फेयर लेवल है according to the particular margin और अ बिजनेस एक्सपेक्टेशन। तो अगर आप देखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्री में पाँच दिनों में दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और पिछले पर्टिकुलर देखिएगा एक महीने में कहेंगे तो स्टॉक ग्यारह परसेंट तक टूटा है। कितना? ग्यारह परसेंट तक टूटा है। तो स्टॉक में गिरावट काफी है, स्टॉक ओवरसोल्ड है। इस समय स्टॉक कोई भी पर्टिकुलर पॉजिटिव न्यूज चाहता है और एक पर्टिकुलर लेवल पे देखिएगा क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ से देखिएगा स्टॉक भले ही नीचे जाए लेकिन यहाँ पे ये वैल्यू बाइंग होगा। क्या होगा? यहाँ से कोई भी अगर बाइंग अगर आप नीचे की तरफ करते हैं तो वो वैल्यू बाइंग होगा और स्टॉक जस्ट एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन और उसके बाद रिबाउंड करेगा। चूंकि पूरी तरीके से देखिएगा यहाँ से टूटा है तो पूरी तरीके से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। तो आने वाले दिन में देखिएगा रिलायंस में, आने वाले दिनों में रिलायंस में एक अप ट्रेंड आपको देखने को मिल सकता है, भले वो तीन ही परसेंट का हो लेकिन अप ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा सात से चौदह दिनों में। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.